जमु कश्मीर में लेजिसलेटिव असेंबली के चुनावों की प्रक्रिय अलग भग समापती पर है और इस वक्त देखने को मिल रहा है कि सभी पॉलिटिकल पार्टी अपनी अपनी तरफ से दावे कर रही हैं हाला कि अगर एक्जिट पोल्स की बात करें तो एक्जिट पोल्स का सिलसला भी शुरू हो चुका है और लगातार अलग अलग जगा से कई तरह की रिपोर्ट्स आ रही हैं कि कौन-कौन सी पार्टी और कौन-कौन से अलाइंसे मिलकर जमु कश्मीर में बड़ी बहुमत के तरेखा महाजन जी मौजूद है जमु साउथ की डिस्टिक प्रेजिट और भारती जनता पार्टी में महिलाओं को कहीं न कहीं आपके जैसी लेडीज ही आगे लाती हैं और कहीं न कहीं रेप्रेजेंट भी करती हैं तो मैं आप सबसे पहले तो यह बताएं कि क्या सोचते ह है आप कैंके अलग-अलग जगों से मैं यह कहूँगी कि कि करें करें कर रही हैं और कई सारे दावे किया जारे हैं कि पूर्न बहुमत से सरकार इनक। इसकी बन सकती है या फिर और कहीं पार्टी इसकी बन सकती है क्या सोचती है भारते जनता पार्टी जो अभी एक biggest largest पार्टी जो है अभी बन कर आएगी और मैं विश्वास है कि इस बार जो है जम्मू से हमारा मुख्य मंतरी हो इस सोच के साथ हमने काम किया है लगातार पिछले दिनों से आप देख रहे हैं कि हम काफी सालों से लोगों के बीच हैं भारते जनता पार्टी के कारेकरता लोगों के बीच हैं अलग-अलग योजनों के माध्यम से लोगों के बीच रहे हैं काम किया है और लोग भी समझते हैं कि अगर कोई सरकार एक ऐसी सरकार जो कहती है वो करती है तो वो सिर्फ भारते जन्ता पार्टी है और सिर्फ जम्मू में ही नहीं कश्मीर में भी हम देख रहे हैं कि आपने देखा होगा कि किस तरह से भारते जन्ता पार्टी का जो कैडर है वो बड़ा है संगठन मजबूत हु हैंगे सब कुछ कैसे हुआ 370 तूटने के बाद एक माहोल बदला है आज डिवलक्मेंट हो रही है आज टूरिजम बढ़ रहा है तो मुझे भी श्वास है कि आज भारते जन्ता पार्टी को अपनी हमें अपनी जो सरकार है वो बनाएंगे और मुख्यमंत्री भारते जन्ता पार्टी से होगा एक विपक्ष के द्वारा क्या सोचती है जह जो जम्हू से है वो जम्हू को आपको anger है तोrent जोभी चुना जाएक जो जम्हू से चुना जाएगा वो डोगरा सी एम रहेगा. काफी सालों से हम देख रहे हैं कि कौन लोग जो थे सरकार में थे सथा में थे उन्होंने सरकारी चलाई भी हैं और किस तरह का माहूल रहा? आपने देखा किश्मीर में क्या माहल रहा? जम्मू हमेशा निगलेक्ट हुआ तो जम्मू को भी हक है अपनी बात रखने का जम्मू के भी रिप्रेजन्टेटिव कभी ना कभी तो अगर हम उतने साल हमने उनको जो है लोगों ने मैंडेट दिया या वो रहे सरकार में तो अगर आज जम्मू का सीम बने तो मुझे लग में कॉंग्रेस अपनी तरफ से पिछले डेड़ सो से दो सो दिनों का आंकड़ा दिखाती है और कहती है कि बताईए कहां पर गिरावट आई है और अगर गिरावट आई भी है तो कहीं ना कहीं इस टेररिजम को नॉमलाइज करने का प्रयास किया जा रहा है और ये नॉमला जो टेररिजम था वो कितना जाता था क्रोस बोडर जो फाइरिंग रहती थी एक समय था जब डिमांड की जाती थी कि कितने बंकर बनाये जाए आज आज आपको वो जो बंकर है वो वैसे के वैसे पड़े हैं अब ये समझने आता है कि उसका क्या यूज किया जाए तो एक आज के समय में काफी सारा जो अमिशा जी ने जिस तरह से कहा है कि आज काफी गिरावट आई है वो समय हम भूलनी सकते जब कश्मीरी लोगों को अपने हमारी बहनों को हमारे भाईयों को अपने घर छोड़के यहां पर आना पड़ा और जब किसी वेक्ती का एक पहन भी पर पत्थरबाजी की जाती थी आम जंदा तो दूर की बात है उन पर पत्थरबाजी की जाती थी तो रोज एंकोंटर होते थी आज काफी गिरावट आई है आज हर जगा तिरंगा ही तिरंगा है कभी आपने ऐसा कभी नहीं सोचा होगा कि इतना लाल चोंक पे तिरंगा र सेक्योटी रिजन्स के मैं अपने आपको सुरक्षित नहीं समझता था वहां पे जाना और आज अच्छा है जब राहूल गांदी जी आते हैं वो किश्मीर में टहरते हैं लाल चौंग पे जाते हैं तो सबी कुछ इसलिए कर पाते हैं कि आज मोदी जी के नेतितों में एक पे जो है वो काम कर रही है तर्रिरिस्म की बात हो चुकी है लोगों के बार में आप क्या सोचते हैं कि अक्सर लोगों को नाराजगी भी रहती है भाते जन्ता पार्टी की तरफ और कई बार देखने को मिलता है लोग आते हैं भाते जन्ता पार्टी के दफ्तर के बार प्र मुझे लगता है कि लोगों ने हमें पूरी तरह सपोर्ट किया है क्योंकि आज बात हमारे पर्सनल चीज़ें रहती है काफी कुछ हुआ है काफी कुछ नहीं भी हो पाया है और मुझे लगता है कि उमीद उसी से की जाती है जिस पर हमें भरोसा होता है तो अगर जनता आज भ के साथ हैं और उनकी बात रखी भी जाएगी हमने कहा है डेली वेजर्स का जो इशू था हम उनको भी जो है रेगलराइस करेंगे पिछली सरकारों में क्या हुआ क्या नहीं हुआ वह सभी लोग जानते हैं और उसको जो है उन सभी लोगों के जो मुद्दे हैं वो सॉटोट ह होंगे उनको सॉल्व किया जाएगा और बड़ी बात है कि यह चीज़े तो रहेंगी लेकिन अक्सर कहा जाता है कि देश है तो सब कुछ है तो देश प्रत्थम रहकर देश को प्राथमिक्ता देखकर जो है जब सरकार चुननी है डेलपमेंट पहले भी होती थी पिछली सर मैनिफेस्टो देती है जब एंसी अपना मैनिफेस्टो देती है तो वो क्या मुद्दे रखती है वो जब उनकी बात तक नहीं करती वो पत्थर बाजों को जो है जो जेल में है उनको चरिहा करने की बात करती है वो 370 को जो वापिस लाने की बात करती है तो जनता भी चीज नहीं लोगों को पहुंचानी हो चाहिए वो आयुशमान का कार्ड बनवाने हो हमने जगा जगा पे कैम्प लगवाए भार जंदा पार्टी का कारे करता लोगों के बीच रहा लेकिन जब चुनाव आता है तो ये सब चीजे मतलब ये लोग वो लोग हैं दूसरी पार्टी के जो आपको कभी लोगों के बीच नज़र नहीं आएंगे कि लोगों के क्या मसले हैं क्या मसाइल हैं उसके लिए आपको नज़र नहीं आएंगे तब आपको भारते जंदा पार्टी का कारे करता नज़र आएगा लेकिन जब चुनाव आता है तो ये लोग सामने आते हैं औ अलग तरह के मुद्दे लेकर जो है ये लोग सामने आते हैं लेकि मुद्दों के मामलों में और भी सुनने को मिला कि भारते जनता पार्टी जम्मू के संभाग के जो भी लोग हैं उनके साथ कुछ और वादे कर रही है उनसे कुछ और बात कर रही है और कश्मीर में जाकर ये लोग कुछ और बात करें इस तरह की कुछ बाते कही गई है विपक्ष के द्वारा उस पर क्या जवाब रहे हैं जी ये बिलकुल गलत है क्योंकि ये उनकी सोच है क्योंकि अक्सर आपने ये देखा होगा कि जब फारुक अब्दुल्ला जी जब कश जी हमेशा जम्मू किश्मीर की आल रॉन डिवल्पमेंट की बात करते हैं ऐसा कभी नहीं हुआ कि जम्मू को कुछ दिया हो किश्मीर को ना मिला हो और कश्मीर को कुछ दिया हो जम्मू को ना मिला हो और ये पहली बार हुआ है तिन सो सतर तूटने के बार यहां पर जो का हक मिला है ये मैं कहना चाहती हूँ आप आप बात करेंगे जितने भी लेजिसलेटिव चुनाव की जो गिंती है वो तो चली आठ तारीक होगी पर पांच सीटों के नामांकन की बात सामने आ रही है जिसमें देखने को मिला है कि दो सीट्स पावरफुल महिलाओं को दी जा कों होता है कौन होगा हमारी लीडरशिप है हमारा संगठन है क्यों कि फैसले वहां पे लिये जाते हैं तो कौन होगा ये तो मुझे लगता है डिसाइट किया गया होगा लेकिन जल्दी आपके सामने भी आजाएगा कौन होगा कहां से होगा तो जी जो इलेक्शन आने वाले हैं तो उसमें आपको लगता है कि भारत जनता पार्टी का जो कमल है वो जम्मू संभाग और कश्मीर संभाग दोनों जगा खिलेगा बिल्कुल कमल खिलेगा और अच्छी सीटे हम जीत कर आएंगे 35 से 40 सीटे हम जीतेंगे पारे में कहा जारा है कि हो सकता है कि चिविर में आलाइंस जो है वो अपना हाथ जो है वो लेकर आहा हाथ और अच्छी हो कमल खिलाएगी और काफी सारे वहां पर भी हमारे केंडिडिट जीत कर आएंगे और मुझे लगता नहीं है कि इतना इलाइंस इनका काम करेगा एंसी लेगी कुछ सीटें एंसी 30-35 तक हो सकता है सीटें ले लेकिन कॉंग्रिस 2-4 सीटों से अधिक चार या 5 से अधिक नज़र नहीं आ रहा तो इलाइंस आप समझ सकते हैं कि कॉंग्रिस की आज क्या स्थिती है बाकि सभी पार्टी जो हैं चाहिए वो अपनी पार्टी है हमारी बुखारी जी की पार्टी है हमारे सजाद जी की पार्टी है चाहें इंजीनियर रशीद की सबी मुझे लगता है कि 2-3, 2-3 करके हैं इंडिपैंडन्ट भी 4-5 इंडिपैंडन्ट हो सकते हैं तो इलाइंस कितना काम करेगा ये भी 2 दिन तक पता चल जाएगा पर भारते जनता पार्टी मुझे लगता है कि जस तरहां से लगातार हमने जम्मू में काम किया है, कश्मीर में काम किया है, राश्टर बार्डी पार्टी है, लगातार लोगों के बीच भी रहती है और केंदर में हमारी सरकार है मोदी जी लगातार जिस तरह से जमू की बात करते हैं शिनगर की बात करते हैं और जिन मुद्धों पे लोगों को भड़का रहे थे गलत धारना फैला रहे थे कि धारा tegen 170 हटेगा हम वापिस करेंगे वो कभी होनी सकता लोगों को ये वलकवाते हैं कि हम आने वाले समय में जमू को स्टेट होड़ देंगे तो मुझे लगता है कि गलत है क्योंकि अमिशा जी खुद कह चुके हैं पार्लेमेंट में कह चुके हैं कि जमू किश्मीर को वापिस स्टेट बनाया जाएगा और इवन की मोधी जी कह चुके हैं बार-बार जब भी आते हैं वो यही बात करते हैं लेकि इनी चीजों को वापिस लोगों के बीस में वही चीज करना यह कहीं ना कि इनकी आदत है यह करते हैं पर भारते जन्ता पार्टी हमारी सरकार बनेंगी आर्ट तारी को अपना हमारा मुख्य मंतरी बनेगा इसी सोच के साथ हम इंतजार कर रहे हैं जशन मनाने का जड़े बहुत शुक्रिया रेखा जी बातचित करने के लिए तो ये थे मेरे साथ रेखा माजन जिन्नोंने कहा है कि भारते जन्ता पार्टी का कमल जम्मू संभाग में क्या कश्मीर संभाग में भी खिलेगा और कहीं न कहीं एक बड़ा फैसला जो है उसका इंतजार किया ज जा रहा है आड़ तारीक पास है अब ज्यादा दूर नहीं है जारा समय नहीं रहा है दो दिन का वक्त है अब देखते हैं कि अगले दो दिन में जम कश्मीर की किसमत में क्या लिखा हुआ है आने वाला वक्त बताएगा और वोटर्स की चॉइस बताएगी तब तक के लिए देखते हैं ये दरत न्यूस साक्षी सानी के साथ सेवाराम की रिपोर्ट जम्मू